भारत की वर्तमान राजनीति में सहिष्णुता, समन्वय और शुचिता का जीवंत उदाहरण प्रस्तुत करने वाला एक शिखर व्यक्तित्व पंच महातत्वों में सदा सर्वदा के लिए विलीन हो गया और अपने पीछे छोड़ गया हजारों लाखों लोगों के व्यथित मन में सहज मातृत्व से दीप्त कभी न मिटने वाली लोकमाता की अमिट छवि। आज राजमाता और लोकमाता जैसे विपरीत अर्थों वाले शब्द उनके संदर्भ में पर्याय बन गए हैं। राजमाता विजयाराजे सिंधिया की जीवन यात्रा एक संज्ञा की सर्वनाम बनने तक की कालजयी यात्रा है। बुंदेलखंड के एक छोटे से शहर सागर में ठाकुर महेंद्र सिंह और श्रीमती चूड़ामणि देवी के घर 11 अक्टूबर सन 1919 में एक बालिका ने जन्म लिया और नामकरण हुआ लेखा दिवेश्वरी। यही लेखा दिवेश्वरी जब 21 फरवरी सन 1941 को ग्वालियर स्टेट के तत्कालीन महाराजा जीवाजीराव सिंधिया के साथ परिणय सूत्र में बंधी, तब राज परंपरा के अनुसार बन गई महारानी विजया राजे सिंधिया। युग पुरुष पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रेरणा से जब महारानी ने राजनीति का दुर्गम और बीहड़ पथ स्वीकार किया, तब वे लोकमानस की राजमाता बन गईं और चार दशकों की पग पग पर उतार चढ़ाव वाली राजनीति में पद की प्रतिष्ठा से दूर रहकर सदा ही सहज मातृत्व से दीप्त राजमाता ही बनी रहीं। अजात शत्रु डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, मोरारजी भाई देसाई और ज्ञानी जैल सिंह जैसे शिखर व्यक्तित्वों के साथ उनके अत्यंत आत्मीय संबंध रहे। गत 25 जनवरी की ब्रह्मबेला में ब्रह्मलीन राजमाता का पार्थिव शरीर भारतीय वायुसेना के विमान द्वारा नई दिल्ली से ग्वालियर लाया गया। विमानतल से राजमहल तक शोकमग्न ग्वालियर नगरवासियों का एक लंबा काफिला उनके साथ था। राजमहल में जब उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया, तब हजारों लोगों ने उन्हें अश्रुपूरित श्रद्धांजलि अर्पित की।
राजमाता के साथ ही राजमहल के एक युग का समापन हो गया। उन्हें अंतिम विदाई देने के लिए देश भर से राजनेता और सामान्य जन ग्वालियर पहुँचे। राजमहल से शुरू हुई शव यात्रा विशाल जनसमूह के राजमाता अमर रहे के जय घोषों की गूंज में पूरे राजकीय सम्मान सहित छतरी प्रांगण की ओर रवाना हुई। भारी तादाद में सड़कों के दोनों ओर मौजूद शोकाकुल जनता ने अपने प्रिय नेता के अंतिम दर्शन कर उन्हें अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। माननीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी इस अवसर पर विशेष रूप से पहुँचे और राजमाता के पार्थिव शरीर पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। गृह मंत्री श्री लाल कृष्ण आडवाणी, सूचना एवं प्रसारण मंत्री श्रीमती सुषमा स्वराज, केंद्रीय खेल मंत्री उमा भारती, महामहिम राज्यपाल डॉक्टर भाई महावीर सहित अनेक गणमान्य लोगों ने अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके अलावा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह सहित विभिन्न प्रदेशों के मुख्यमंत्री, मंत्रीगण एवं अन्य राजनेता शामिल हुए। चिर निद्रा में लीन राजमाता को मुखाग्नि उनके पुत्र माधवराव सिंधिया ने दी। चिता की अग्नि की लपटों के बीच पूरा वातावरण शोक में डूब गया।
राजनीतिक जीवन में अपने दल के प्रति उनकी प्रतिबद्धता सर्वविदित है। फिर भी उदार मना राजमाता को अश्रुपूरित श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए समाज के सभी वर्गों के लोग शामिल थे।
श्रद्धेय राजमाता जी को मैं अपनी विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। राजमाता जी जैसी महिलाएँ कभी-कभी पैदा हुआ करती हैं। वे संघर्ष की और शुचिता की जीवंत प्रतिमा थीं। वे इसलिए आज लोगों की श्रद्धा का केंद्र नहीं थीं क्योंकि उन्होंने किसी भूतपूर्व राज परिवार में राज परिवार की सदस्या थी, बल्कि श्रद्धा का केंद्र इसलिए थी कि राजमाता जी ने अपना जीवन कभी समझौतों के आधार पर नहीं जिया। राजमाता जी ने संघर्ष और संकटों को स्वीकार करना मंजूर किया अपने जीवन में, लेकिन अपने सिद्धांतों पर अटल रहीं और एक विचारधारा के लिए उन्होंने अपने जीवन को समर्पित किया था। वास्तव में आज पूरा ग्वालियर अंचल अपने आप को मातृत्व की छाया से विहीन अनुभव कर रहा है। जो केवल परिवार के लिए जीता है उसके लिए परिवार रोता है, लेकिन जो सारे समाज की माता बन गई थी, लोक माता के रूप में उन्हें देखा जाता था, इसलिए पूरा ग्वालियर चंबल अंचल राजमाता जी के निधन पर शोकाकुल है और सब अपने को ऐसा अनुभव कर रहे हैं जैसे हमारी माता चली गई है। हम सब लोगों को राजमाता जी से प्रेरणा मिलती रहे। भगवान से आज हम लोग यही प्रार्थना करते हैं।
आज हम लोगों के बीच में श्रद्धेय राजमाता साहब नहीं है। वैसे तो पूरे देश में, क्योंकि वो तो पूरे देश की नेता थी, पूरे पूरा देश शोक में है, लेकिन हम लोगों के लिए विशेष तौर से संभाग में क्योंकि विशेष लगाव था जनता से, उनका उनका जनता से, इस कारण से पूरा संभाग बहुत ही दुख में है, क्योंकि वो राजनीतिक क्षेत्र और सामाजिक क्षेत्र और धार्मिक क्षेत्र तीनों में अलग-अलग सभी में, तीनों में वो बहुत अग्रणी थी। वो इतनी असाधारण होते हुए भी इतनी साधारण थी कि जब कोई भी उनके पास जाता था, उनसे बात करते थे तो कभी लगता नहीं था कि हम श्रद्धेय राजमाता साहब से बात कर रहे हैं। उनके बात करने में इतना मातृत्व झलकता था कि हम लोगों को आज ऐसा लग रहा कि जैसे कोई बुजुर्ग घर में होता है तो एक जो उसकी उनसे जो बैठने से, भले बुजुर्ग के एक बैठने से जो शक्ति मिलती है, अदृश्य शक्ति मिलती है, अचानक उनके जाने से आज हम लोग अपने को कमज़ोर महसूस कर रहे हैं।
हमारे ग्वालियर की राजमाता का जो निधन हुआ है कल, ये एक ऐस ग्वालियर के लिए एक ऐसा ही असहनीय घटना है कि ग्वालियर के वासियों के लिए ग्वालियर का हर नागरिक, हर बच्चा और हर वह शख्स ग्वालियर का अपनी माँ के समान उनको समझता था, एक देवी का रूप थी ग्वालियर के लिए। और हम लोगों की सबकी एक असहनीय अभी हमारे लोगों के लिए है, क्योंकि ग्वालियर में हमारे यहाँ ये सांसद रही राजमाता और ग्वालियर के लिए इन्होंने इतना सब कुछ किया और हम लोग तो अपने एक माँ के रूप में, एक देवी के रूप में हम इनको देखते आए। हम यही कहेंगे कि भगवान उनके परिवार को, आदरणीय सिंधिया जी को और पूरे परिवार को उनको इस, इस दुख को सहने की शक्ति दे।
मुझे तो राजनीति में राजमाता साहब ने ही लाए थे और महाराज माधवराव जी सिंधिया से मेरा परिचय करवाया था। सेवेंटी की बात है, इतना बड़ा काफ़ी युग निकल गया है, काफ़ी वर्ष निकल गए हैं, एक पूरे युग का अंत हो गया है। जो उनका सौम्य स्वभाव था, जो उनकी उदारता थी और जो उन, जितनी उनको चिंता रहती थी कार्यकर्ताओं की, पब्लिक की, वो वास्तव में अनुकरणीय है। एक बहुत बड़ा लॉस हुआ है मध्य प्रदेश को, देश को।
राजमाता साहब के जाने से पूरे देश को एक अपूरणीय क्षति हुई है, खास तौर से भारतीय जनता पार्टी को। उनका योगदान इस देश की राजनीति में अभूतपूर्व रहा है। बहुत सारे राजा महाराजा राजनीति में आए, लेकिन वो सब किसी न किसी लालच में आए। उन्होंने समाज के लिए, राष्ट्र के लिए, पार्टी के लिए बगैर किसी लालच के अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। वो एक सामाजिक, धार्मिक, आध्यात्मिक क्षेत्र में हर जगह उन्होंने कार्य किया है। हम सबको उनका माँ के समान प्रेम मिला है। उनकी उद्गार हम सबके लिए प्रेरणा के स्रोत रहे हैं। उनके इस उम्र के पड़ाव में भी उनको देखकर हम लोगों को एक नई स्फूर्ति प्राप्त होती रही है। और ऐसा लगता था कि अगर राजमाता साहब, जिनका जीवन महलों में कटा है, वो इस कंटकाकीर्ण मार्ग पर चल रही हैं, धूल खा रही हैं, जनता के बीच में जा रही हैं, तो हम लोग इससे ज़्यादा कर सकते हैं और किया है। निश्चित तौर पर उनकी क्षति को दूर नहीं किया सकता। हम सब उनके प्रति अश्रुपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं और भगवान से प्रार्थना करूंगा कि हम सबको हमेशा इतनी सद्बुद्धि दे कि उनके बताए हुए मार्ग पर, बताए हुए पथ पर हम ईमानदारी से चलें।
श्रद्धेय राजमाता जी से मेरा पिछले तीन दशक का परिचय था। ग्वालियर प्रेस क्लब के सेक्रेटरी के नाते मेरा लगातार उनसे संपर्क रहा। वे ममता और दृढ़ता दोनों का ऐसा समन्वय थी जिसकी कोई मिसाल हमारे सामने नहीं है। और हम युवकों के लिए तो सदा उन्होंने एक प्रेरणा पुंज का काम किया है। वे जब भी मिलती थी कहती थी कि झंझावतों से घबराने की कोई बात नहीं है। उन्होंने अपने जीवन में भी ढेरों झंझावत देखे और शायद ये दृढ़ता इसी की वजह से उनमें आई और वही दृढ़ता वो अपने आगे की पीढ़ी को संप्रेषित करती रही। मैं आज भी हमारे बीच नहीं है, राजमाता जी के प्रति अपनी हार्दिक श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ।
इस प्रदेश के लिए और विशेषकर इस ग्वालियर संभाग के लिए एक अपूर्णीय क्षति है और उनका एक राजनीतिक व्यक्तित्व से ऊपर उठकर इस संभाग के जन जन कर जन जन को मातृत्व का स्नेह प्राप्त था और राजमाता का हमेशा वरदहस्त हम सब राजनीतिज्ञों के ऊपर रहा और एक ऐसा आशीष प्रेम का भाव हमेशा जन जन के प्रति उनका झलकता रहा, जो शायद अब हमें नसीब नहीं हो पाएगा।
श्रद्धेय राजमाता के निधन से एक युग का समाप्त हो गया। बीसवीं शताब्दी की प्रेरणाप्रद नारी के रूप में स्वयं कर्मठता का संदेश लेकर जुझारू जीवन जीते हुए उन्होंने एक आदर्श का निर्वाह किया है।
जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में, चाहे वो हिंदुत्व हो, भारतीय संस्कृति हो, गौरक्षा हो, संतों की सभा हो, उन्होंने मार्गदर्शन देने का प्रयास किया है। शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने उनकी अनूठी then ग्रामीण अंचल के टपरों से ग्रामवासियों को शिक्षित करने के साथ साथ प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक महाविद्यालय, यहाँ तक कि विश्वविद्यालय की स्थापना करने में उनका सक्रिय योगदान रहा है।
आज बड़े दुख का विषय है कि हमारे बीच में श्रीमंत राजमाता सिंधिया साहब हमारे बीच में नहीं है। आदरणीय श्रीमंत महाराज साहब की वो माता ही नहीं, अब तो पूरे भारत की वो राजमाता थी। आज इस दुख के क्षण में जब वो हमारे बीच में नहीं है, उन्होंने इस राष्ट्र को प्रेरणा दी एवं ममतामयी माँ ने हमें अपने इस राष्ट्र को उद्बोधन में यह कहा कि हमें सभी लोगों को समन्वय के आधार पर काम करना चाहिए। आज वो हमारे बीच में नहीं है। हम बड़े दुखी मन से अपनी श्रद्धांजलि उनको अर्पित कर रहे हैं।
राजमाता सिंधिया का संपूर्ण जीवन क्रांति नेता के रूप में देखा जा सकता है। बचपन से लेकर मृत्यु पर्यंत तक उनका जो पूरा व्यक्तित्व है, पूरा जो कृतित्व है, उसकी एक एक घटना इस बात की साक्षी है कि जो कुछ समाज में है, जो कुछ देश में है, उसमें एक सनातन जीवन मूल्यों का स्थापना के लिए उन्होंने संघर्ष किया। अपने परिवार में, अपने मायके में, अपने ससुराल में, राजनीतिक क्षेत्र में, धार्मिक क्षेत्र में उन्होंने पाखंडवाद के खिलाफ संघर्ष किया। और जो मूल्य हैं, सामाजिक मूल्य हैं, नैतिक मूल्य हैं, जो भारतीय जीवन के आधार स्तंभ हैं, उनके लिए उन्होंने संघर्ष किया। और उस संघर्ष में खास बात यह है कि हर संघर्ष में उन्होंने विजय की प्राप्ति की।
ग्वालियर ही नहीं अपितु संपूर्ण भारतवर्ष में राजमाता के नाम से जो सभी नागरिकगण उनको श्रद्धा से राजमाता कहते हैं, राजमाता के नाम से विख्यात श्रद्धेय श्रीमंत Rajmata Vijaya Raje Scindia जी का स्वर्गवास हो गया है। हम सभी ग्वालियर वासी और संपूर्ण भारत के लोग, मध्य प्रदेश के लोग उनके इस निधन से अत्यंत दुखी हैं। हम ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि ईश्वर उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे, हम सबको इस दुख को सहन करने की शक्ति प्रदान करे, उनके परिवार वालों को इस दुख, असीम दुख को सहन करने की शक्ति प्रदान करे।
श्रीमंत राजमाता सिंधिया इस असार संसार को छोड़कर हमारे बीच से जा चुकी हैं। यह एक निर्मम सच्चाई है, किंतु हम सब अभी मानसिक स्तर पर इस बात को स्वीकार करने के लिए संभवतः तैयार नहीं दिखते। हमारे सामने तो उनका तेजस्वी, गरिमापूर्ण, श्वेत वस्त्रों में वेष्टित और माथे पर चंदन चर्चित व्यक्तित्व सहज ही झूमने झूलने लगता है। राजमाता जी हमारे ग्वालियर की गौरव थी। उन्होंने इस नगरवासियों को और बाहर लोग, बाहर के लोगों को भी माँ की तरह ही प्रेम दिया, उन पर स्नेह वर्षा की। मैं समझता हूँ कि राजनीतिक जीवन के जीवन में उन्होंने कम से कम पाँच दशक हमारे समाज और देश को दिए, लेकिन उनका जो राजनीतिक ढंग था या सोच था या उनकी राजनीतिक शैली थी, वो कुछ अलग तरह की थी। मैंने सभा मंचों पर उन्हें बोलते हुए सुना। अध्यक्ष आदि को संबोधन के बाद वो जनता को सदैव ही जनता जनार्दन का संबोधन देती थी। जनता को उन्होंने भगवान का दर्जा ही दिया और इसी भाव से उन्होंने अपना सारा सार्वजनिक जीवन व्यतीत किया। वो आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी सादगी, उनकी उनकी दानशीलता, उनका ममत्व और उनकी सेवा भावना, उसे हम कभी भूल नहीं पाएँगे।
राजमाता के निधन से मुझे ही नहीं बल्कि मेरे साथ की नौजवान पीढ़ी थी, उसको तो बहुत गहरा धक्का लगा ही है। साथ ही पूरे मध्य प्रदेश और देश में
राजमाता के न होने से जो क्षति हुई है उसकी पूर्ति नहीं हो सकती। मुझे याद है जब मैं ग्वालियर, ग्रेटर ग्वालियर स्टूडेंट एसोसिएशन का महामंत्री था, तब हमने राजमाता जी से अनुरोध किया था कि वो हमारे संरक्षका बन जाएं। हम बहुत आभारी हैं कि वो पूरे ग्वालियर की राजमाता के रूप में संरक्षका बनी। और मैं अपनी तौर से, व्यक्तिगत तौर से बताना चाहता हूँ कि जो मेरी तो प्रेरणा स्रोत थी, आज मैं जो भी कुछ हूँ वो राजमाता की प्रेरणा से ही हूँ।
श्रद्धेय राजमाता जी आज हमारे बीच नहीं हैं। उनके व्यक्तित्व का जब अवलोकन करते हैं तो ध्यान में यह आता है कि मानवीयता उनके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण बिंदु थी और उसके आधार पर अपनी सिद्धांत निष्ठा को लेकर के उन्होंने एक आदर्श जीवन जिया। वह एक ऐसे राज परिवार में ब्याही गई थी कि चाहती तो सत्ता के साथ, ऐश्वर्य के साथ सदैव तालमेल करके और सुख के साथ अपना जीवन बिता सकती थी, लेकिन उन्होंने उससे ज़्यादा अपना उत्तरदायित्व समझा। इसीलिए समाज को अधिकाधिक समाज की उन्नति हो सके इस दृष्टि से उन्होंने अपना सारा जीवन संघर्ष करते हुए बिताया। अपने सामाजिक उत्तरदायित्व को समझते हुए और उन्होंने कभी भी सत्ता के साथ में तालमेल करते हुए अप आगे बढ़ना या अपने व्यक्तिगत सुख उपभोग को प्राप्त करना यह जीवन का लक्ष्य नहीं रखा। वो मानती थी कि समाज की चेतना का जागरण करने में समाचार पत्रों की बहुत अहम भूमिका है। इसीलिए उन्होंने स्वयं एक समाचार पत्र हमारी आवाज़ नाम से जो ग्वालियर से प्रकाशित होता था उसका उसका आधिपत्य उसको अपने नियंत्रण में लिया और उसके बाद में इसको और व्यापक परिदृश्य में ले जाने के लिए इंदौर से प्रकाशित होने वाले स्वदेश के साथ में समन्वय करते हुए ग्वालियर से स्वदेश के प्रकाशन में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और उसी का परिणाम है कि आज समाचार पत्र क्षेत्र में ग्वालियर से अनेक प्रतिभाएं विकसित हुई, जिन्होंने अपने कलम के माध्यम से सामाजिक चेतना के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसके लिए हमें श्रद्धेय राजमाता जी का ऋणी होना चाहिए कि उन्होंने इस क्षेत्र में जो अनेक अन्य विभिन्न क्षेत्रों की तरह इस क्षेत्र में भी अपना योगदान दिया है। आज इस अवसर पर उनकी इस भूमिका का स्मरण करते हुए मैं उन्हें अपनी हार्दिक श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और आशा करता हूं कि उनका जीवन हम सब युवाओं को प्रेरणा देता रहेगा।
आज जो ग्वालियर का विकास और देश के अंदर जो जो भी विकास के लक्षण दिख रहे हैं, उनकी प्रेरणा से हुए उन्होंने धर्म धर्मपरायण होते हुए भी उन्होंने समाज व्यवस्था के लिए अपने जीवन को समर्पित कर दिया और आज हम उनके लिए हार्दिक रूप से अश्रु अश्रुधारा के रूप में उनकी उनको हार्दिक श्रद्धा सुमन समर्पित कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, ऐसी माताएं हमेशा पैदा होती रहें और लोग उससे प्रेरणा लेते रहें।
परम श्रद्धेय राजमाता को कोटि कोटि प्रणाम के साथ शत शत श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं और गहरा दुख व्यक्त करते हैं।
राजमाता का जीवन हमारे लिए हमेशा नए आयाम देता रहेगा। और हम तो नौजवान थे जब से हमने इनको जाना, अब लगभग 25-30 साल से जब से हम होश में आया है, हमने देखा है राजमाता ने हमेशा, राजमाता के जो भी हमने भाषण सुने, जो भी हमने जाना, उनसे हमें हमें प्रेरणा मिली और हमें ऐसा लगा कि हमें अपने जीवन में उनकी जो प्रेरणा मिली है उसको हमें इस्तेमाल करना चाहिए और जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए।